Presentation, देखिए Presentation आप सभी जानते होंगे, किसी चीज़ को डेमोन्स्ट्रेट करना, किसी चीज़ को दिखाना या किसी चीज़ पे लेक्चर देना ही क्या कहलाता है, Presentation कहलाता है। आप मूवी हॉल में मूवी देखने जाते हैं तो मूवी आपको क्या किया जा रहा है, प्रेजेंट किया जा रहा है, तो that is Presentation. तो Presentation are typically demonstration, introduction, lecture और स्पीच। आप क्लासरूम में पढ़ने जाते हैं तो वहाँ पे आपकी फैकल्टी आपको जो है वाइट बोर्ड पे पढ़ा रही होती है, चाहे वो डिजिटल बोर्ड हो चाहे वाइट बोर्ड हो, तो वहाँ पे आपको पढ़ा रही होती है, तो वो भी क्या है, वो भी Presentation है। आपसे स्पीच देने के लिए कहा जाता है तो वो भी क्या है, Presentation है। तो presentation are typically demonstration, introduction, lecture और speech, and this is meant to inform, persuade, inspire, motivate, build goodwill और प्रेजेंट अ न्यू आइडिया और प्रोजेक्ट। यानी कि Presentation का यूज इन सभी चीज़ों के लिए होता है, चाहे आप किसी को इन्फॉर्मेशन देनी हो तो Presentation कहलाएगा, किसी को समझाना हो तो परसुएड, जैसे कि जो सेलर होते हैं वो डोर टू डोर जाके जब प्रोडक्ट सेल करते हैं तो वो क्या करते हैं, वो कस्टमर्स को परसुएड करते हैं, तो वो भी डेमोन्स्ट्रेट करते हैं, Presentation देते हैं और दिखाते हैं कि देखिए हमारा प्रोडक्ट है, इस तरीके से काम करता है, तो डेमोन्स्ट्रेशन ही क्या है, Presentation है। इंस्पायर करते हैं, मोटिवेट करते हैं, गुडविल बनाते हैं या फिर किसी नए आइडिया या प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं, तो वो चीज़ क्या कहलाती है, Presentation कहलाती है। तो a presentation conveys information from a speaker to an audience. तो Presentation में क्या होता है कि एक स्पीकर होता है, वो सारी चीज़ों को डेमोन्स्ट्रेट कर रहा होता है और जो ऑडियंस होता है वो उस चीज़ को सुन रहा होता है, और जब सुनने के बाद अगर उसको कोई डाउट होता है तो वो सामने से क्वेश्चनिंग भी करता है। तो ये क्या है, एक तरीके का कम्युनिकेशन हो गया। तो जहाँ पे Presentation में इंफॉर्मेशन को क्या किया जाता है, कम्युनिकेट किया जाता है, किसको, ऑडियंस को। क्लियर। तो बात कर ले एलिमेंट्स की, तो Presentation में क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि जब भी कोई चीज़ कम्युनिकेट करे तो वहाँ पे कोई ना कोई आपका पर्पज होगा, यानी कि ऑब्जेक्टिव होगा, यानी कि agenda, agenda of the presentation, कि क्यों आप Presentation दे रहे हो, क्या पर्पज क्या है उसका, ठीक है। ए ब्रीफ एक्टिविटी, यहाँ पे क्या होता है कि जब भी हम Presentation बनाते हैं कहीं भी किसी भी टॉपिक पे, बिजनेस में, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो वहाँ पे क्या होता है कि छोटी छोटी एक्टिविटीज़ पहले परफॉर्म कराई जाती हैं, जिससे कि जो ऑडियंस है उनका इंटरेस्ट जनरेट हो, ठीक है। और ये जो एक्टिविटी होती है ना, वो जो जिस टॉपिक पर Presentation देने जा रहे हैं उसी टॉपिक से रिलेटेड एक्टिविटीज़ जो है वहाँ पर कंडक्ट कराई जाती हैं। फिर आप जो है Presentation में वीडियो विजुअल स्टोरी टेलिंग का यूज़ कर सकते हैं, यानी कि जहाँ पे आप पिक्चर्स या फिर वीडियोस के थ्रू कोई ना कोई स्टोरी शो करते हैं तो आप जो है Presentation में इंक्लूड कर सकते हैं। आई कैचिंग इमेजेस, जैसे कि आप बगल में देख रहे हैं इमेज लगा दिया गया है, तो ये क्या है, आई कैचिंग इमेजेस होता है, जिससे कि आपको समझ में आता है कि हाँ ये क्या चीज़ बताई जा रही है, क्या चीज़ समझाई जा रही है, तो इसका यूज़ करना चाहिए। डेटा विजुअलाइजेशन के लिए जो है आप ग्राफ, चार्ट, इन सब का जो है लाइन लाइन डायग्राम हो गया, बार डायग्राम हो गया, पाई चार्ट हो गया, इन सब का जो है यूज़ कर सकते हैं, जिससे क्या होता है कि जो लॉन्ग डेटाज होते हैं ना उनको आप जो है छोटे से इमेज में, छोटे से चार्ट में उसको समराइज कर सकते हैं। जैसे टाइप्स, तो टाइप्स को अगर हम अलग अलग पीपीटीज में लिखते जाएंगे तो आप बहुत सारे टाइप्स को याद नहीं कर पाएंगे, लेकिन उसी को एक ही स्लाइड में हम क्या करें कि एरो मार्क का यूज़ करके जो है उसको टाइप में जो है चार्ट में शो कर दें तो आपको आसानी से डेटा विजुलाइज हो जाता है। एनिमेशंस का जो है आप Presentation में यूज़ किया जाता है, जिससे कि आपको आसानी हो समझने में कॉन्सेप्ट को। सिंप्लिसिटी, यानी कि जो लैंग्वेज होती है, जो कंटेंट होता है वो सिंपल होना चाहिए, जिससे कि ऑडियंस को समझ में आए। और इसके अलावा म्यूजिक और वीडियोज़ का यूज़ कर सकते हैं। म्यूजिक यानी कि जो बैकग्राउंड में साउंड्स चलते हैं वो वीडियोज़ का यूज़ करके जो कोई भी कॉन्सेप्ट हो वो आप समझा सकते हैं।
क्लियर। तो ये जो है एलिमेंट्स होते हैं किसी भी Presentation के। इनमें से जरूरी नहीं है कि सारे के सारे एलिमेंट हो, हो सकता है सभी एलिमेंट हों। क्लियर। तो ये Presentation के एलिमेंट्स होते हैं, इनमें से आपके पास एलिमेंट्स होने चाहिए जब भी आप Presentation देने जाएं तो ये कुछ ना कुछ इनमें से होना चाहिए। जैसे एजेंडा तो होना ही होना चाहिए, उसके साथ साथ आप जो कंटेंट यूज़ करें उसमें आप जो है बार डायग्राम चार्ट यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई वीडियो का यूज़ कर सकते हैं, एनिमेशन या पिक्चर्स का यूज़ कर सकते हैं। क्लियर। अब बात कर लें कि डिजाइनिंग दी Presentation, यानी कि Presentation को डिजाइन कैसे किया जाता है। तो कुछ बेसिक से स्टेप्स हैं जो आप सभी को पता भी होंगे कि सबसे पहले क्या होता है कि आपका पर्पज क्या है उसको आइडेंटिफाई करिए, उसको लिखिए। क्लियर कि ऑब्जेक्टिव क्या है Presentation का। Then outline the major sections and supporting information, यानी कि जो भी उस टॉपिक से रिलेटेड जो आपका पर्पज है उससे रिलेटेड जितने भी मेजर सेक्शंस हैं, जो भी मेजर पॉइंट्स हैं, जैसे कि अभी हम यहाँ पे क्या डिस्कस कर रहे हैं Presentation, तो Presentation में मेजर सेक्शंस क्या है कि Presentation क्या है, एलिमेंट्स क्या है, उसका डिजाइन कैसे किया जाता है और Visual Aids कौन कौन से होते हैं। तो ये मेजर सेक्शन हो गया। अब उससे रिलेटेड सपोर्टिंग इन्फॉर्मेशन जो आप इन डिटेल पढ़ रहे हो वो सपोर्टिंग इन्फॉर्मेशन हो गया। क्लियर। उसके बाद आता है कि चूज द टेम्पलेट डिजाइन, यानी कि स्टाइल, यानी कि बैकग्राउंड कैसा होगा, ठीक है, व्हाइट बैकग्राउंड है कि ब्लैक बैकग्राउंड है, जो हेडिंग है वो किस कलर का होगा, जो सब हेडिंग है वो किस कलर का होगा, पिक्चर्स कहाँ लगेंगे, तो ये डिजाइन आपको जो है उसको चूज करना होगा। देन ड्राफ्ट द कंटेंट, यानी कि अब जो है Presentation नोट्स आप लिखिए कि कंटेंट कहाँ पे, सब हेडिंग कहाँ पे आएगा, नंबरिंग कैसे करनी है, बुलेट्स कहाँ पे देना है, ठीक है। और इसके बाद जो है उसमें relevant audio video aids use कर सकते हैं, चार्ट्स हो गए, ग्राफ्स हो गए, पिक्चर्स हो गए, इन सब का यूज़ उस Presentation में करिए। तो इस तरीके से आप एक इफेक्टिव Presentation डिजाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि सिंपल लैंग्वेज होना चाहिए और कलर कॉम्बिनेशन आपका अच्छा होना चाहिए, हेडिंग सब हेडिंग्स जो है वो बाइफर्केट होना चाहिए, जिससे कि पता चले कि अच्छा ये हेडिंग है, अच्छा ये चीज़ मीनिंग है, अच्छा ये डेफिनेशन है। तो इस तरीके से जो है आप अच्छा एक Presentation दे सकते हैं। क्लियर। अब बात कर लें कि कौन कौन से Visual Aids होते हैं जो कि Presentation में यूज़ किए जाते हैं, type of visual aids, ठीक है। तो Visual Aids होता क्या है? Visual Aids मतलब कि वो चीज़ें जिसको आप Presentation के टाइम पे साथ ही साथ देख सकते हैं, जैसे कि कोई मूवी, कोई मॉडल, मैप, स्लाइड्स हो गया, जिससे कि आप जो है कोई इन्फॉर्मेशन और अच्छे से समझ सकते हैं और उसको याद कर सकते हैं। होता क्या है कि जो चीज़ लिखी होती होती है हमें उतनी जल्दी याद नहीं होती, लेकिन जो हम देखते हैं जैसे कोई पिक्चर हो गया, वीडियो हो गया, मूवी हो गया, तो वो हमें याद रह जाती है। तो इसीलिए क्या होता है कि Presentation में Visual Aids का यूज़ किया जाता है। तो विजुअल एड, विजुअल यानी कि जो दिख जाए, ठीक है। तो are things that you can look at, are things मतलब कि visual aids are things that you can look at such as film, model, map, slide to help you understand something और टू रिमेंबर इन्फॉर्मेशन। यानी कि जब हम कोई Presentation देते हैं तो उसमें जो भी मॉडल हो गया, फिल्म हो गया, मैप हो गया, स्लाइड हो गया, उसका यूज़ करते हैं, तो इसीलिए यूज़ करते हैं जिससे कि आप इन्फॉर्मेशन को याद कर सकें। चार्ट, चार्ट आपको याद रह जाता है। बात कर लें कि कौन कौन से Visual Aids होते हैं, तो सबसे पहले आता है पोस्टर। पोस्टर नॉर्मली आपने देखा होगा कि आए दिन दीवार पे चिपके रहते हैं, बिलबोर्ड्स में लगे होते हैं, मूवीज़ के पोस्टर होते हैं। तो पोस्टर्स जो है वो क्या होता है, डिस्प्ले करता है कोई ग्राफ, कोई चार्ट, कोई ड्राइंग, कोई फोटो को, जिससे कि वो हमें क्या होता है याद रहता है। इसी तरीके से हैंडआउट जो है एक Visual Aids होता है जो कि सभी मेंबर्स को, जो ऑडियंस होते हैं उनको दिया जाता है। आप देखते होंगे कि आप जब भी कॉलेज से एग्जामिनेशन देकर निकलते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट के या फिर बुक्स पब्लिशर्स होते हैं जो आपको एक पर्चा बांटते हैं, तो एक तरीके का वो हैंडआउट्स है जिससे कि आपको पता चलता है कि क्या चीज़ें हैं, क्या क्या चीज़ें इन्फॉर्मेशन एक तरीके से आपको कम्युनिकेट हो जाती है। इसी तरीके से ग्राफ्स होते हैं, जैसे लाइन हो गया या बार डायग्राम हो गया, वो इन्फॉर्मेशन शो करता है चार्ट के फॉर्म में, ठीक है, रिटर्न फॉर्म में नहीं कि कहानी की तरह पैराग्राफ की तरह लिख दिया, वो आपको चार्ट के रूप में वहाँ पे जो है डायग्राम को शो का इन्फॉर्मेशन शो करता है। इसी तरीके से वीडियोस, यहाँ पे वीडियोस ये नहीं कि तीन घंटे की मूवी, Presentation में तीन घंटे की दो घंटे की नहीं, बल्कि शॉर्ट क्लिप्स होते हैं, एक मिनट या फिर जो है कुछ सेकंड्स का हो गया, तो मूवी का कोई मूविंग इमेजेस आप यूज़ कर लिए तो वीडियो का यूज़ कर सकते हो अपने कॉन्सेप्ट्स को समझाने के लिए। इसी तरीके से आप फोटोज़ हो गए, ड्राइंग्स हो गए, या फिर पीपीटी पावर पॉइंट Presentation जो आ, क्या कहते हैं कि जो कि आप सभी लोग अपने Presentation में कॉलेज में देने के लिए यूज़ करते हैं, वो भी क्या एक तरीके का Visual Aids है। इसके अलावा आप व्हाइट बोर्ड का यूज़ कर सकते हैं कि कॉलेज में अगर Presentation देना है या फिर कहीं ऑफिस में देना है, वहाँ पे व्हाइट बोर्ड ऑलरेडी लगा हुआ है तो आप उसको जो है यूज़ कर सकते हैं, उसमें डायग्राम या पिक्चर बना के उसको as a visual aid use कर सकते हैं। तो visual aids include object, image, diagram, data graph, chart, pie chart या मूविंग इमेजेस, ठीक है, जैसे कि वीडियो। तो ये सब जो है Visual Aids होते हैं। और ये जो Visual Aids होते हैं इनको दिखाने का तरीका क्या है, या तो आप व्हाइट बोर्ड पे दिखा लीजिए, या जो पीपीटी होती है प्रेजेंट, Presentation एप्लीकेशंस होते हैं उनका यूज़ कर लीजिए, या फिर प्रोजेक्टर का यूज़ करके जो है आप इन सभी Visual Aids को दिखा सकते हैं। यानी कि जो इन्फॉर्मेशन है, पोस्टर, हैंडआउट, ग्राफ्स, इन सभी को आप जो है वहाँ पे दिखा सकते हैं। भाई व्हाइट बोर्ड है, वहाँ पे बना दिया पिक्चर या चार्ट बना दिया, ठीक है, या फिर आप जो है पीपीटी का यूज़ करके उसमें चार्ट बार डायग्राम बना दिए या वीडियो अटैच कर दिया, या फिर जो प्रोजेक्टर है उनका यूज़ करके जो है आप वीडियो दिखा रहे हो, पोस्टर दिखा रहे हो या हैंडआउट्स दिखा रहे हो, तो किसी भी जरिए से आप दिखा सकते हैं। तो होप आपको क्लियर होगा कि Visual Aids क्या है। Wish you all the best, keep watching.